हेलो दोस्तों, आप सभी का मैं अपने चैनल पे स्वागत करता हूं। रोज की तरह आज फिर से हम आपके लिए एक बहुत बढ़िया प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं, जिसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं जो आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये सारे के सारे क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो पूरे वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा और हर एक क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। आइए शुरुआत करते हैं और देखते हैं पहले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। पहला क्वेश्चन जो दिया गया है वो है, निम्नलिखित में से किस स्थल को ताम्बवती कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस स्थल को ताम्बवती कहा जाता है। चार विकल्प आपके सामने है, इसमें से सही उत्तर आपको बताना होगा। तो इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका बी वाला है, आहार। इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल किलाबंद और खाई से घिरा हुआ है। आपको बताना नीचे दिए गए स्थलों में से कौन सा स्थल किलाबंद और खाई से घिरा हुआ है। चारों विकल्प में से आपको सही उत्तर बताना है। इन सब में से जो सही उत्तर है वो आपका जो ए ऑप्शन दिया गया है, दैमाबाद, इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा, इसको ध्यान रखिएगा। ए में क्या दिया गया है, दैमाबाद। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा, उपराष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर कितने दिनों में कितने दिनों के भीतर चुनाव कराने का प्रावधान है। उपराष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर कितने दिनों के भीतर चुनाव कराने का प्रावधान है। चार विकल्प दिए गए हैं, इन सब में से जो सही उत्तर है वो आपका कितना है आपको बताना है। इन सब में से जो सही उत्तर है वो डी वाला है। कोई समय सीमा निर्धारित नहीं है, इसलिए डी वाला विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक की अध्यक्षता ऐसे व्यक्ति द्वारा होती है जो उसका सदस्य नहीं होता है। ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस एक की अध्यक्षता ऐसे व्यक्ति द्वारा होती है जो उसका सदस्य नहीं होता है। इन चारों विकल्प में से सही उत्तर जो है वो आपका कौन सा है, ये आपको इसमें बताना है। इसमें आपका सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, राज्यसभा इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है, इसको ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के चुनाव में तो मतदान नहीं करते हैं परंतु उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान करते हैं। ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के चुनाव में तो मतदान नहीं करते परंतु उपराष्ट्रपति के चुनाव में मतदान करते हैं। तो इन सब में से जो सही उत्तर है, चार विकल्प दिए गए हैं, इसमें ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। राज्यसभा के मनोनीत सदस्य इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के राष्ट्रपति ने एकमात्र मामले में मामले में अपनी पॉकेट वीटो शक्ति का प्रयोग किया हुआ था। आपको बताना है वह कौन सा मामला था जिसमें भारत के राष्ट्रपति ने अपने वीटो शक्ति का इस्तेमाल किया था। इन चारों विकल्प में से सही उत्तर आपको बताना है। तो इन सब में जो आप देख रहे हैं सी वाला विकल्प है बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। भारत डाकघर संशोधन विधेयक इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत निजता का अधिकार संरक्षित है। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत निजता का अधिकार संरक्षित है? इसमें से अनुच्छेद आपको बताना है कौन सा सही होगा। अगर आपको स्वयं से उत्तर सोचना रहे तो आप वीडियो रोक लिया करिए, क्योंकि मैं कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन करवाने के लिए डायरेक्ट आंसर बोल रहा हूँ और ज़्यादा समय नहीं ले रहा हूँ। तो इसमें जो सही उत्तर है वो आपका सी वाला है। सी में क्या दिया गया? अनुच्छेद इक्कीस इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, गैर मजदूरी आय से क्या अभिप्राय है? गैर मजदूरी आय से क्या अभिप्राय है आपको बताना है। चार विकल्प आपके सामने हैं, इसमें से सही उत्तर कौन सा है? तो देखिए इसमें जितना दिया गया है सब सही है, इसलिए डी वाला जो विकल्प आपके सामने है उपयुक्त सभी इस प्रश्न के लिए सही विकल्प माना जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, व्यक्तिगत आय प्राप्त करने के लिए राष्ट्रीय आय में से निम्नलिखित में से किसे घटाया जाता है? व्यक्तिगत आय प्राप्त करने के लिए राष्ट्रीय आय में से निम्नलिखित में से क्या घटाया जाता है आपको बताना है। चारों विकल्प में से सही उत्तर आपको बताना है। तो देखिए इसमें जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं वो सारे के सारे सही हैं, इसलिए जो डी वाला ऑप्शन है इसका बिल्कुल सही होगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय आय का अंग हो सकता है? निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय आय का अंग हो सकता है? चारों ऑप्शन में से सही उत्तर आपको बताना है। इन सब में से जो सही उत्तर है वो आपका सी वाला है, स्वयं अधिकृत घर का आरोपित कर। इसमें जो विकल्प है आपका सी वाला, स्वयं अधिकृत घर का आरोपित कर, इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल किया जाता है? निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रीय आय की गणना में शामिल किया जाता है? चारों विकल्प में से सही उत्तर आप बता दीजिए। इसमें जो सी वाला ऑप्शन है बिल्कुल सही होगा इस प्रश्न के लिए, स्व उपभोग हेतु उत्पादित वस्तुएं, स्व उपभोग हेतु उत्पादित वस्तुएं। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी अर्थव्यवस्था में मांग निश्चित रूप से बढ़ेगी यदि, ये कब बढ़ेगी आपको बताना है। किसी अर्थव्यवस्था में मांग निश्चित रूप से कब बढ़ेगी आपको बताना है, वो स्थिति बतानी है। चारों ऑप्शन में से वह स्थिति कौन सी है? तो इसमें जो आप डी वाला विकल्प देख रहे हैं वो बिल्कुल सही होगा, प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि हो रही हो तब ऐसा होता है, इसलिए डी वाला विकल्प जो है बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या दिया गया है? अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी है? निम्नलिखित में से कौन सी भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी है? चारों विकल्प में से सही उत्तर आपको बताना है। तो इन सब में से जो सही उत्तर है वो आपका ए वाला है, हिमाद्री श्रेणी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी नहीं है? आपको बताना निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी नहीं है आपको बताना है। इसमें से वो जनजाति कौन सी है आपको बताना है। तो इसमें जो बी में देख रहे हैं रेंगना, रेंगमा, इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा रेंगमा।
अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी पार हिमालय नदी है? आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सी नदी पार हिमालय नदी है। चारों ऑप्शन आपके सामने हैं और इसमें से सही उत्तर आपको जो बताना है वो है बी वाला, सतलुज नदी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो दिया गया है वो है कश्मीर घाटी स्थित है। आपको बताना है कश्मीर घाटी कहाँ स्थित है। आपके सामने सामने चार ऑप्शन है, इसमें से सही उत्तर आपको बताना है कश्मीर घाटी स्थित है वो कहाँ स्थित है। तो इसमें जो बी वाला आप देख रहे हैं, बी में क्या दिया गया है, पीर पंजाल और हिमाद्री पर्वत श्रेणियों के मध्य। बी वाला ऑप्शन जो दिया गया बिल्कुल सही होगा, पीर पंजाल और हिमाद्री पर्वत श्रेणियों के मध्य। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व के निम्नलिखित प्रदेशों में से किसमें खट्टे रसीले फलों का उत्पादन बहुत विकसित है? विश्व के निम्नलिखित प्रदेशों में से किसमें खट्टे रसीले फलों का उत्पादन बहुत विकसित है? चार ऑप्शन है आपके सामने और इसमें से सही उत्तर आपको बताना है कौन सा होगा। इन सब में से जो सही उत्तर है वो आपका सी वाला है, भूमध्य सागरीय प्रदेश। भूमध्य सागरीय प्रदेश इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, डार्लिंग श्रृंखला ऑस्ट्रेलिया के निम्नलिखित तटों में से किस पद पर अवस्थित है? डार्लिंग श्रृंखला ऑस्ट्रेलिया के निम्नलिखित तटों में से किस पर अवस्थित है आपको बताना है। चारों ऑप्शन में से जो आप डी वाला ऑप्शन देख रहे हैं बिल्कुल सही होगा, दक्षिण पश्चिमी तट इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी महासागरीय धारा हिंद महासागर से संबंधित है? निम्नलिखित में से कौन सी महासागरीय धारा हिंद महासागर से संबंधित है? इन सब में से सही उत्तर जो है वो आपका सी वाला होगा। सी में क्या दिया गया है, अगुलहास धारा इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, दक्षिण अफ्रीका का पोस्ट मार्शबर्ग और उसका समीपवर्ती क्षेत्र निम्नलिखित में से किस खनिज का प्रमुख उत्पादक है? आपको उस खनिज का नाम बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है, क्वेश्चन फिर से ध्यान दीजिएगा। दक्षिण अफ्रीका का पोस्ट मार्शबर्ग और उसका समीपवर्ती क्षेत्र निम्नलिखित में से किस खनिज का प्रमुख उत्पादक है? चारों ऑप्शन में से जो सही उत्तर है वो आपका सी वाला है, मैग्नीज इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, मलेशिया में किंटा घाटी प्रसिद्ध है। मलेशिया में किंटा घाटी किस लिए प्रसिद्ध है आपको बताना है। चारों ऑप्शन में से जो आप सी वाला विकल्प देख रहे हैं बिल्कुल सही होगा, क्योंकि यह टिन उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए सी वाला विकल्प एकदम सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? चारों ऑप्शन में जो राज्य दिए गए हैं इसमें से जो सी वाला विकल्प है इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा, हरियाणा इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, मणिपुर पहाड़ियों से घिरा इम्फाल बेसिन एक उदाहरण है। आपको बताना है मणिपुर पहाड़ियों से घिरा इम्फाल बेसिन किस चीज़ का एक उदाहरण है। चारों ऑप्शन में से सही उत्तर आपको बताना है। इसमें जो आप ए वाला देख रहे हैं बिल्कुल सही होगा, सरोवरीय मैदान का एक उदाहरण है, इसलिए ए वाला विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, टेलीग्राफिक पठार हिस्सा है, आपको बताना है या किसका हिस्सा है? टेलीग्राफिक पठार किसका हिस्सा है आपको बताना है। चारों ऑप्शन में से सही उत्तर आपको बताना होगा। तो इसमें जो आप ए वाला देख रहे हैं उत्तर अटलांटिक का हिस्सा है, इसलिए ए वाला विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है, वायुयान उड़ानों के लिए किस मंडल को आदर्श माना जाता है? वायुयान उड़ानों के लिए किस मंडल को आदर्श माना जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं और इसमें से सही उत्तर जो है वो आपको बताना होगा। तो इसमें ए वाला विकल्प बिल्कुल सही होगा, समताप मंडल इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है हमारा, संस्कृत व्याकरण अष्टाध्यायी का रचयिता निम्नलिखित में से कौन है? संस्कृत व्याकरण अष्टाध्यायी का रचयिता निम्नलिखित में से कौन है? चारों ऑप्शन में से सही उत्तर आपका बता, आपको बताना होगा। तो इसमें जो आप बी वाला ऑप्शन देख रहे हैं तो शायद आपको पता रहा होगा, नहीं पता जान लीजिए, पाणिनि इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। इस अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के प्राचीनतम पंचमार्ग सिक्के मुख्यतः किस धातु के बने होते थे? भारत के प्राचीनतम पंचमार्ग सिक्के मुख्यतः किस धातु के बने होते थे? आपको इन चारों ऑप्शन में से बताना है वह धातु कौन सी होती थी। तो इन सब में से जो सही उत्तर है वो आपका सी वाला होगा, क्योंकि ये चांदी की बने हो, चांदी के बने होते थे, इसलिए सी वाला विकल्प जो होगा बिल्कुल सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और इसी तरीके से किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो हम हर दिन आपके लिए ऐसे ही प्रैक्टिस सेट लाते रहेंगे। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको कोई दिक्कत भी लगती है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।